प्रेगनेंसी के दौरान ऐसा देखा गया है, जब आपकी प्रेगनेंसी का छठा महीने से ऊपर चल रहा होता है, कुछ महिलाओं का पेट जो है वो बिल्कुल टाइट हो जाता है। पेट टाइट होना, कड़क होना, पत्थर के जैसा होना, इतना सख्त होना जिससे आपको प्रॉब्लम होने लगती है। ऐसा लगता है कि इतना बड़ा कुछ वज़न का आगे में पेट पे रखा हुआ है, जिस कारण उसे लेके उठना बैठना सब कुछ करना है, कैसे होगा, क्योंकि घर में इतना सारा काम पड़ा रहता है, बहुत सारे मल्टीपल कह सकते हैं कि प्रॉब्लम्स होने लगती है। लेकिन वहीं अगर जब बच्चा हलचल करता है तो पेट बिल्कुल नॉर्मल होता है, तब महिलाओं को कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। इस वीडियो को बनाने का मेन मोटो ये है कि कुछ महिलाएं जो होती हैं वो जब दर्द से गुजरती हैं पेट कड़क होने के बाद, तो उस टाइम ऐसा वो क्या कर सकती हैं जिससे उनका पेट बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा, नरम हो जाएगा और वो अपना काम भी कर सकती हैं। खासकर मैंने अपनी प्रेगनेंसी में ये चीज़ें एक्सपीरियंस की कि जब कुछ काम रहता था घर का, पेट टाइट होने के बावजूद भी मैंने कर लिया जैसे तैसे मैनेज करके। लेकिन जब खाना खाने की बारी आती है, आप खाना खाने बैठती हैं तब सब चीज़ ठीक रहता है, लेकिन खाना स्टार्ट किया उसी टाइम पेट बिल्कुल टाइट हो गया। जब पेट टाइट हो गया, पत्थर जैसा हो गया, तो आप खाना कैसे खाओगे? इस तरह की कुछ प्रॉब्लम जो है वो महिलाओं के साथ होने लगती है। इन सारे प्रॉब्लम को सिंगल एक वीडियो में मैंने सॉल्व किया है। मैंने गांव की महिलाओं के अपनाए नुस्खे को बताया है जिससे आपको बहुत ही सहूलियत होने वाली है। सो हे गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Welcome, मेरा नाम है श्वेता और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है Prime Mom चैनल में। पहली बार अगर आए इस चैनल पे सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। यहाँ पे हम बात करते हैं पेट का टाइट होना, कड़क होना। ये तभी होता है खासकर जब कहा जाए कि एक महिला जो है उसकी प्रेगनेंसी का छठा महीना से ऊपर चल रहा है। बच्चे कई बार माँ के पेट के अंदर बीमार रहते हैं, या यूँ कह सकते हैं कि आ, कुछ ऐसी चीज़ें होना, या फिर वो सोए रहते हैं लंबे टाइम तक, या रात में जब माँ सोती है रात में बच्चे जगते हैं और सुबह में जब माँ जगती है तो बच्चा पेट में सोया रहता है। इस तरह की कुछ कंडीशन होती है। साथ में एक और कंडीशन को सबसे ज़्यादा मैं यहाँ पे हाईलाइट करूँगी, क्योंकि पेट में जगह नहीं होती है। ये ये सिचुएशन कब आती है? खासकर ये तब आती है जब आपका लास्ट टाइम चल रहा है, थर्ड ट्राइमेस्टर चल रहा होता है। पेट में जगह नहीं होने के कारण बच्चे का वज़न एक दो के जी, डेढ़ के जी तक जा पहुंचा होता है, वो मूव नहीं कर पाता है। और जब बच्चा मूव नहीं करता है, मूवमेंट नहीं दिखाता है, तो पेट के अंदर टाइटनेस होना ये कॉमन सी समस्या देखी गई है।
अब अगर हम यहाँ पे बात करें तो इस चीज़ को हम ठीक कैसे कर सकते हैं। खासकर देखिए ये जो मैं नुस्खा बताने वाली हूँ ये आप कभी भी ट्राई मत कीजिएगा, ये आप तभी ट्राई कीजिएगा जब आप खाना खाने बैठती हैं, क्योंकि बार-बार इस नुस्खे के थ्रू बच्चे को डिस्टर्ब किया जाता है और जब बच्चा डिस्टर्ब होता है वो मूवमेंट में आने लगता है। तो खासकर आपको ज़्यादा कुछ भी नहीं करना है, खाना खा रही हैं, पेट टाइट हो गया, पेट के ऊपर ऐसे ऐसे सहलाइए, बिल्कुल ऐसा 2 4 5 मिनट करना है, तब तक करना है जब तक पेट आपका सॉफ्ट नहीं हो जाए। और बच्चा अगर सोया है तो जग जाए, या फिर अगर थोड़ी सी भी इधर उधर चीज़ें चल रही है तो वो एक्टिविटी में आ जाए, बेबी किक्स करने लगे। और जब बच्चा एक बार बेबी किक्स करने लगेगा, आपकी जो ये समस्या है पेट टाइट होने वाली वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। लेकिन याद रखिए हमेशा ये चीज़ मत कीजिएगा, क्योंकि बच्चा कहीं ना कहीं, अ, उसे प्रॉब्लम होने लगती है कि हर बार उसे टोका जा रहा है, कह सकते हैं इस भाषा में कि डिस्टर्ब किया जा रहा है। मिलती हूँ आप सबसे गाइज नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।